Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे, ठीक-ठाक होंगे और अपना अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। और आप सभी को हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज है nirjala ekadashi और nirjala ekadashi की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएँ। तो मैं सुबह आज उठी थी साढ़े तीन बजे। साढ़े तीन बजे उठ के मैंने पूरे घर का झाड़ू लगाया और, अ, बर्तन तो रात को ही धो लिए थे। और उसके बाद साढ़े चार बजे के करीब मैं और मेरी बेटी गए हम वॉक पर। वॉक करके हम आए तो सवा पाँच का टाइम हो गया था। और उसके बाद मैं छत पे आई। मैंने सोचा क्यों ना छत पे थोड़ा सूरज देवता जी के दर्शन कर लिए जाएं, पर अभी सूरज देवता जी निकले नहीं हैं। और अब फटाफट से नीचे चलते हैं और उसके बाद मैं कर लूँगी स्नान। और यहाँ पर तुलसी माता जी के भी दर्शन कर लीजिए आप। तो तुलसी माता जी भी आज प्रसन्न है क्योंकि आज बादल वाला मौसम है, बारिश आएगी लगता है। तो मौसम काफ़ी अच्छा है वैसे, गर्मी नहीं है बिल्कुल भी नहीं, तो आज के दिन तो काफ़ी गर्मी रहती है। और ये है गंगा जल थोड़ा सा, और इसमें मैंने डाल लिए हैं थोड़े से सफ़ेद तिल। तो मैं करूँगी अब स्नान और उसके बाद मिलूँगी आपसे। और यहाँ पर हस्बैंड एकादशी व्रत की कथा सुन रहे हैं, फ़ोन पर ही सुन रहे हैं वो। और अब मैं भी आ गई हूँ नहा के, और अब मैं गोपाल जी को कराऊंगी स्नान। तो हस्बैंड ने पूजा कर ली थी, जोत तो जगाई, ए, जगी रही है मंदिर में, तो गोपाल जी को बस स्नान कराना है मुझे, तो मैं गोपाल जी को स्नान करा लेती हूँ। पहले सबसे पहले जितने भी देवी देवता हैं मंदिर में सबके हाथ जोड़ के प्रार्थना कर लेती हूँ मैं, और उसके बाद अब मैं कराऊंगी गोपाल जी को स्नान। और हस्बैंड भी रखते हैं एकादशी का व्रत, तो यहाँ पर वो कथा सुन रहे हैं और मैं जब तक गोपाल जी के लिए जल तैयार कर लेती हूँ। और सूरज देवता जी को भी जल चढ़ाना है मुझे। तो आज है एकादशी, तो मैं पहले डालने वाली थी चावल का और जो ये रोली का मिक्सचर मैं बना के रखती हूँ। तो मुझे याद आया आज एकादशी है, क्योंकि एकादशी के दिन सूरज देवता जी को भी चावल नहीं चढ़ाने चाहिए। तो ये मैंने ले लिए हैं सफ़ेद तिल, तो थोड़े से सफ़ेद तिल और गंगा जल, और थोड़ी सी मैं इसमें डालूंगी रोली। और आज गोपाल जी को मैंने सोचा है पगड़ी पहनाने का, तो देखते हैं। वैसे मुझे ना अपने हाथों से गोपाल जी को पगड़ी पहनाना अच्छा लगता है। मैं देखती हूँ आज कैसी पहन, अगर वो पहनते हैं कि नहीं पहनते, देखते हैं, कोशिश करते हैं। गोपाल जी क्योंकि नटखट बड़े हैं तो टाइम लग <laughs> लगवाते हैं बड़ा पगड़ी पहनने में। तो चलिए कोई बात नहीं, आज कोशिश करते हैं और गोपाल जी से प्रार्थना करेंगे कि वो पहन लें, क्योंकि मुझे आज मन हो रहा है कि गोपाल जी को पगड़ी पहनाई जाए। और अब सूरज देवता जी को मैं जल चढ़ा रही हूँ और गायत्री मंत्र का जप करते हुए ओम भूर्भुवस्व तस्य वितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। तो बस ये गायत्री मंत्र का जप करते हुए मैं सूरज देवता जी को जल अर्पित करती हूँ या फिर उनके नाम ले लेती हूँ, जैसे ओम सूर्याय नमः, भास्कराय नमः, आदित्याय नमः, जो भी भगवान सूर्य के जितने नाम मुझे याद है मैं वो लेके फिर जल चढ़ा देती हूँ।
तो यहाँ पर सूरज देवता जी से भी मैं प्रार्थना करती हूँ कि हमें बुद्धि दें, शक्ति दें और निरोगी काया दें। तो अब बस चलते हैं अंदर और करते हैं गोपाल जी का श्रृंगार। और उससे पहले गोपाल जी के लिए, गोपाल जी के स्नान के लिए फूल भी तोड़ लिए जाएँ। तो वैसे तो गुलाब के फूल आ जाते हैं मम्मी के घर से, पर अभी प्लांट पे गुलाब के फूल आ नहीं रहे हैं क्योंकि पिछले दिनों काफ़ी गर्मी पड़ी थी, तो इस वजह से उसकी ग्रोथ रुक गई है। तो जैसे ही बारिश, वैसे बारिश तो आज का मौसम हो ही रखा है बारिश वाला, तो ग्रोथ फिर स्टार्ट हो जाएगी। और ये है सदाबहार का प्लांट, तो ये गर्मियों का ही प्लांट है, तो इस पे तो फ्लावर आ रहे हैं, तो मैं गोपाल जी के स्नान के लिए यही तोड़ लेती हूँ। तो ये देखिए इसका कलर कितना अच्छा है फूलों का। और गेंदे के भी प्लांट लगे हुए हैं, ये देखिए छोटे-छोटे और भी उग-, जो है उग रहे हैं। और ये देखिए, तो फूलों का तो पता नहीं इस पे अभी आते हैं कि नहीं, क्योंकि ये सर्दियों के प्लांट है, तो सर्दियों में तो काफ़ी अच्छे फूल आते हैं इन पर। और अभी ग्रोथ तो इनकी अच्छी है, देखो फूल आ गए तो ठीक है, नहीं तो <laughs> जैसी गोपाल जी की मर्जी। तो यहाँ पर मैंने गोपाल जी के लिए जल ले लिया स्नान के लिए, और गंगा जल मैंने इसमें डाल लिया है और फूल की पत्तियाँ भी डाल ली हैं। तो अब कराऊंगी मैं गोपाल जी को स्नान। तो गोपाल जी हो गए हैं विराजमान, तो अब इनका कराते हैं स्नान। और यहाँ पर मैंने ले लिया है गोपी चंदन, केसरी चंदन, और इसी से श्रृंगार करेंगे गोपाल जी का। तो गोपाल जी को गोपी चंदन से श्रृंगार करवाना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि गोपी चंदन इनको बहुत प्रिय है। तो यहाँ पर बस ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तो जैसे कि आज है nirjala ekadashi, और nirjala ekadashi पर वैसे तो हर एक एकादशी पे ही दान हमें देना चाहिए, वैसे भी देना चाहिए, ज़रूरी नहीं है एकादशी के दिन ही देना चाहिए। तो सबसे सर्वश्रेष्ठ जो दान है वो है अन्नदान, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, स-, अ, भगवत गीता में भगवान कहते हैं कि सबसे जो सर्वश्रेष्ठ दान है अन्नदान। तो आप अन्नदान कीजिए और अपने सामर्थ्य के अनुसार कुछ भी दान में दे सकते हैं, जैसे कि, अ, कपड़े दान में दे सकते हैं, जूते चप्पल दान में दे सकते हैं किसी गरीब को, या छतरी दे सकते हैं दान में, और पानी से भरी मटकी, पंखी या फ्रूट और किसी भूखे को खाना खिलाना, ये सब हम कर सकते हैं आज के दिन। तो आज के दिन पितरों के लिए अपना जितना दान दिया जाए उतना अच्छा है। मंदिर में दान दे सकते हैं पंडित जी को, जैसे किसी गरीब को दान दिए, और दान भी उसी को देना चाहिए जिसकी उसको ज़रूरत हो। तो किसी गरीब को दान देना चाहिए।
और दान भी उतना देना चाहिए जितना अपना सामर्थ्य हो, और बिना दक्षिणा के भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण श्रीमद् भगवत गीता में कहते हैं कि बिना दक्षिणा दान तामसी दान कहलाते हैं, कहलाता है। तो चाहे पाँच दस रुपये ही आप क्यों ना रखो साथ में, तो दक्षिणा ज़रूर देनी चाहिए। तो यहाँ पर गोपाल जी ने स्नान कर लिया है और मैं इनको पहना देती हूँ इनकी बनियान। तो ये भी मैंने सिली थी अभी रात को ही। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि ये मैंने बनियान कैसे सिली है, और इसको सिलने का बहुत ही आसान तरीका है, तो आप वैसे मैंने इसकी वीडियो भी अपलोड करी हुई है अपने चैनल पे, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके, नहीं तो इसका मैं लिंक आई बटन पे दे दूँगी, आप चेक कर सकते हैं। और अब गोपाल जी को पहना दी जाए पगड़ी। तो पगड़ी पहनने में ये काफ़ी वक्त लगाते हैं, तो चलो देखते हैं कितना टाइम लगता है। वैसे जल्दी-जल्दी पहन ले तो अच्छी बात है, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया अब। तो ये निर्जला एकादशी की वीडियो पार्ट नंबर 1 है, तो सेकंड पार्ट भी आएगा, तो वो भी आप ज़रूर देखिए, काफ़ी अच्छी लगेगी आपको वो वीडियो भी। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए। और ये हैं गोपाल जी के कंगन, तो ये इनको पहना ले पहना देते हैं। ये है चांदी के बनवाए थे मैंने, तो ये गोपाल जी को पहना दिए जाएं, क्योंकि गर्मियों में मैं ये ही डाल देती हूँ। तो ये देखिए अच्छे लग रहे हैं ना, और इसमें लगे लगे हुए हैं घुंघरू, तो ये भी काफ़ी अच्छे लगते हैं, बजते हैं जब। और छोटे गोपाल जी के लिए नहीं बन पाए क्योंकि काफ़ी छोटे हैं, तो उनके साइज़ के कंगन नहीं बन पाते। तो अब कर दिया जाए गोपाल जी का श्रृंगार। तो श्रृंगार जैसे मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया ही था, टूथपिक से करती हूँ मैं इनका श्रृंगार, गोपी चंदन और केसरी चंदन मिक्स करके। तो ये केसर चंदन नहीं है, केसरी चंदन है, क्योंकि इसका कलर केसरी रंग का है, तो इस पे केसरी चंदन लिखा हुआ है। तो यही है केसरी चंदन और गोपी चंदन, इन दोनों को मिक्स करके तो अच्छा सा एक कलर बन जाता है, और उसी का मैं गोपाल जी का श्रृंगार कर देती हूँ। तो गोपाल जी ने करा लिया है अपना श्रृंगार, तो काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। और अभी ये तिलक इनका गीला है, अभी सूखेगा तो काफ़ी अच्छे लगेंगे। फिर मैं आपको पास से इनके दर्शन कराऊंगी। और ये हैं छोटे गोपाल जी, इनका भी श्रृंगार कर दिया जाए। तो गोपाल जी का हो गया है श्रृंगार और इनको पहना दी जाए पगड़ी। तो पगड़ी मैंने पहले बांध ली थी, क्योंकि तिलक लगाने से पहले बांध लो तो ठीक है, नहीं तो तिलक फिर ये अपना ख़राब कर लेते हैं। तो मैंने पगड़ी बांध के फिर इनके उतार के रख दी थी और फिर लगाया तिलक, और अब मैं इनको पगड़ी पहना रही हूँ। तो अच्छे लग रहे हैं कि नहीं लग रहे आपको, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए गोपाल जी। मुझे तो काफ़ी सुंदर लगते हैं। और अब सारा सामान संभाल दिया जाए थोड़ा सा।
और अब मैं गोपाल जी को मोर पंख लगा के देख रही हूँ, तो यहाँ पर ये मुझे अच्छा नहीं लगा, ये वाला लगाती हूँ। तो जैसे कि ये तो है ही मोर मुकुटधारी, तो मोर पंख लगाना आज बनता ही है, क्योंकि पगड़ी डाली है तो मोर पंख भी ज़रूर लगाऊंगी मैं इनके। और ये जो आप देख रहे हो बॉक्स, इसमें है गोपाल जी के लिए इत्र। तो ये इत्र भी मैं आपको दिखाती हूँ। और इसमें जो भी गोपाल जी की एक्सेसरीज़ है जो मैं कम यूज़ करती हूँ गर्मियों में, तो मैं गोपाल जी को कम ही डालती हूँ, तो वो इसमें थोड़ा बहुत इनका सामान है। और ये है इत्र इनके, ये है एक है लेवेंडर और एक सैंडल है और एक का नाम मुझे पता नहीं है कौन सा है, और एक है बेला का इत्र और एक है रोज़ इत्र। तो ये है इनका इत्र कलेक्शन <laughs> जो भी है, इतने ही है फ़िलहाल। तो इसको मैं इसी में रख देती हूँ और गोपाल जी के लगाऊंगी बेला का इत्र। और ये है गोपाल जी के लिए पिचकारी और बाल्टी जो मैं पिछली होली पे लेके आई थी। तो ये काफ़ी अच्छी लगी थी मुझे, मार्केट में दिख गई थी मुझे, तो मैं गोपाल जी के लिए लेके आई थी। तो ये भी इसी में ही रख देती हूँ और गोपाल जी को लगाती हूँ अब इत्र। तो बेला का बेला का इत्र लगाऊंगी, इसकी खुशबू काफ़ी अच्छी है, तो यही मैं गोपाल जी को लगा देती हूँ। और इसको रख दिया जाए नीचे। और अब गोपाल जी की करूँगी मैं पूजा। और गोपाल जी को मैं एक चीज़ देना तो भूल ही गई, जो उनकी सबसे प्रिय है, वो है बांसुरी। तो ये बांसुरी के बिना भी अधूरे ही लगते हैं, क्योंकि इनको बांसुरी काफ़ी प्रिय है। तो इनको हार भी पहना दिया जाए इनका, और दे दूंगी मैं इनको बांसुरी। और बांसुरी और झुनझुना भी मैंने घर पे ही साफ़ करा था, ये भी मैंने कैसे साफ़ करा है, चांदी का है। तो अगर आप कहेंगे तो ये भी आपके साथ मैं शेयर कर दूंगी। और ये है गोपाल जी के लिए न्यू कड़े जो मैं कल ही लेके आई थी, तो ये भी मैंने पहना दिए हैं गोपाल जी को। और अब दे दिया, दे दी जाए गोपाल जी को बांसुरी। और ये है इनका झुनझुना, और ये भी तो आज तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। और अब कर ली जाए गोपाल जी की पूजा। तो पूजा मैंने कर ली है, पर अभी मेरे को भगवत गीता का पाठ करना है और उसके बाद जो भी पाठ मैं सुबह के टाइम करती हूँ वो भी मैं पढ़ लूँगी। और अब मैं गोपाल जी की आरती भी उतारूँगी और उससे पहले दे दी जाए गोपाल जी को तुलसी की मंजरी। तो ये है तुलसी सीड, जिसे मंजरी भी कहते हैं। तो ये भी ठाकुर जी को दे दिए जाएं, जो कि इनको सबसे अधिक प्रिय है। तो ये मैं गोपाल जी को दे रही हूँ तुलसी के सीड। तो उससे पहले गोपाल जी को अच्छे से विराजमान कर दिया जाए और गोपाल जी को दे दी जाए तुलसी। तो जो श्रीमन नारायण हरि विष्णु भगवान जी हैं, जो हमारे घर के मंदिर में विराजमान हैं, उनको भी मैं दे दूँगी। तो ये हैं श्रीमन नारायण के लिए।
और एकादशी के दिन एक पत्ता तुलसी का गोपाल जी को, श्रीमन नारायण श्री हरि को ज़रूर अर्पित करें। तो अब मैं कर लूँगी भगवत गीता का पाठ। और अब आपको पीछे से बहुत आवाज़ें आ रही होंगी क्योंकि मेरे माइक की बैटरी होगी है डाउन, तो प्लीज़ जो पीछे से नॉइज़ आ रही है उसको इग्नोर कीजिए और वीडियो को और मेरे को सपोर्ट कीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना बिल्कुल मत भूलिए।
में सती की आवाज़ आई मीठी उनके कान में दुनिया के मालिक मेरे अविनाशी भंडारी और देवन के महादेव त्रिशूल डमरूधारी। प्रज्ञ का अर्थात विकार सहित प्रकृति का और पुरुष का जो तत्व से जानना है वह क्या।
तो पूजा पाठ मैंने कर लिया और आप कर लीजिए मंदिर के दर्शन। तो मंदिर भी आज काफ़ी सुंदर लग रहा है। वैसे तो मुझे अपने घर का मंदिर काफ़ी अच्छा लगता है, सुंदर लगता है और पूजा पाठ करने में भी मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर विराजमान है हमारे ठाकुर जी, इनके दर्शन कर लीजिए। और गोपाल जी को मैं लगाऊंगी भोग, तो वो नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। और मैं अब कर लूँगी गोपाल जी की आरती। तो नेक्स्ट वीडियो देखना आप बिल्कुल ना भूलिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए मेरे चैनल को और कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव देना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए करते हैं गोपाल जी की आरती।
जय जगदीश हरे। मात पिता तुम मेरे शरण रहूँ मैं किसकी।
तो गोपाल जी की आरती मैंने कर ली है और आप भी ले लीजिए आरती। और thank you for watching this video.